स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट नेता, कॉंग्रेस पार्टी के प्यारे कार्यकर्ता, भाई और बहनों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार. वेद का पार्टी कॉंग्रेस पार्टी सीनियर नयकुलू, अधे विदंग इकड़ विच्चेशना, जेचरला प्रजानिकान कंदर की सुस्वागतम धन्यवादाल। और नफरत जो बीजेपी फैलारी है, उसके खिलाफ यात्रा शुरू की है. इस भारत जोड़ो यात्र है देते, कन्या कुमारी के लिए कैश्मीर वर की कौनसा कुतुंदो, इस बीजेपी पार्टी मना मतेला द्विद्वेशाल नी, ओपान नी, फ्रेमगा मल्चानीकी प्रारम मिच्चनों के यात्रा. बीजेपी, एक भाई को दूसरे भाई से लड़ा कर देश को कमजोर कर रही है. बीजेपी पार्टी, अन्ने तामूला मतेला, कोटनाटा बेटी, मना देशाल नी, इस बले ही ना पर्चयों के प्रहेत्नम जैस्तुंदी. और नोट बंदी और जीएस्टी जैसे पॉलिसी लागू करकर, गरीब लोग, किसान, मजदूर और छोटे व्यापारियों को चोट मार रही है. और जो पीजेपी दिल्ली में कर रही है, वो टियारेस तेलंगाना में कर रही है. ये दोनो मिले हुए हैं एक साथ कामूला में जैस्तुंदी. तो ये दोनों एक साथ मिलकर काम करते हैं. ये दोनों एक साथ मिलकर काम करते हैं. क्यात्रा कमिलनाडू में शुरू हुई, केरला से निकली, करनाटका, आंद्रा, और अब तेलंगाना में आई है. ये भारचोड़ो यात्रा, खन्या कुमरी कमिलनाडू लो मदलाई, तांदरवाता, केरला, करनाटका, आंद्र पैदे शिपुट तेलंगाना कोच्छी इंदी. और दिन भार हम पैदल चलते हैं. किसानों से बात करते हैं, मजदूरों से बात करते हैं, माताय बहनों से बात करते हैं, छोटे दुकांदारों से मिलते हैं. और तेलंगाना में जमीन पे जो हो रहा है, वो सुनने को मिलता है. तेलंगाना लो वास्ता हो परिस्ते दिल एम जर्गुते हैं, अभी विन पिस्तर आप रजल वाला समस्चल मागुते लिए जैस्तरूं। पता लगा कि तेलंगाना में जो किसान है, वो कितना भी दम लगा ले, कितनी भी महनत कर ले, उसका खेत उसे आमदनी नहीं दे पाता। तेलंगाना में आपके चीफ मिनिस्टर, किसानों की जमीन, आदिवाच्यों की जमीन, धलेतों की जमीन, दलेतों की जमीन, जमीन, चीफ में लगे हुए हैं। और जब नरेंद्र मोदी जी, काले किसान के कानून, लोकसभा में पास कर रहे थे, तो उनको पूरा समर्थन टी आरेस दे रही थी। कुछ देन पहले, हम बुनकरों से मिले, जो हैंडलूं का काम करते हैं। पूरी दुनिया में आपका हैंडिक्राफ मशूर है। लाकों लोगों को नुकसान हुआ, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी ने जी एस्टी लागू कर दी। लक्षा मंदी मना चेने तक कार में को लगी, नश्टाम जरगिन दे ते जी एस्टी दिस पर्सेंट जी एस्टी लागू की है। और बुनकरों की मदद टी आरेस सरकार ने नहीं की। वाला कोसम ये ट्वंटी साय हूँ, यह का टी आरेस पार्टी जेह ले दू। तो हम तलंगाना के बुनकरों को आश्वासन देना चाहते हैं कि जैसे ही हमारी सरकार आएगी, यह जो आपको जी एस्टी का पैसा देना पड़ रहा है, इसके लिए हम आपको कॉंपनसेशन दे देंगे। कोई मुश्किल काम नहीं है। हमने आकड़े देखे, आकड़े समझे और आसानी से हम यह काम कर सकते हैं। आज मैं एक student से मिला। इवाला नेनु वित्यार दो तोटिकल शिनान। मेकानिकल एंजिनियरिंग की उसने। सालों पढ़ाई की। आज वो मेकानिकल एंजिनियरिंग करने का वो सपना तूट गया। आज वो मेकानिकल एंजिनियरिंग नहीं कर पा रहा है। मेकानिकल एंजिनियरिंग ठाले का इरोजू जो मेटो लो टेलवरी जेस तूटू। तेलंगाना में पूरा का पूरा शिक्षा का धांचा प्राइवेटाइज किया जा रहा है। तेलंगाना में वित्या वेवस्ते पूर्त साइलो प्राइवेट व्यास्ता कि कटेप तूंडू। कॉलेज, स्कूल, युनिवर्सिटिग्स सब के सब प्राइवेट हाथों में दिया रहे। और समसे ज़्यादा नुक्सान गरीब जन्ता का होता है। किसानों के बच्चों को होता है, मज़ूरों के बेटियों को होता है तेलंगाना सरकार शिक्षा में सबसे कम पैसा डालती है तेलंगाना गाउणने में प्रभुतों मुंदो विद्या व्यवस्ता पाईना चाना तक्वा कर्चुबड़तूंदी जैसे हमारी सरकार शिक्षा में पैसा जाना चाहिए बजट का जितना पैसा जाना चाहिए उतना हम आपके शिक्षा में कॉलेजेज युनिवर्सिटीज बनाने में डाल देंगे, ट्रेनिंग में डाल देंगे और इससे लाकों युवा अपना सपना पूरा कर पाएंगे यात्रा में आपने हमारा पूरा समर्तन किया यहां भी हम गए हमारा स्वागत हजारो लाकों लोगों ने किया आपने अपना प्यार अपनी शक्ती इस यात्रा को दी और हिंदुस्तान में बीजेपी जो हिंसा और नफरत फेलारी है उसके खिलाफ आप सब खड़े हुए यह जैसी है यात्रा चल रही है यात्रा नडस्तुंटे उका नदी लेका प्रावमा में प्रावमा में पारत हुंदी इसमें कोई नफरत फेला नहीं है कोई व्यक्ति गिरता है दक्का लगता है गिरता है सब लोग उसको उठाते हैं मदद करते हैं कोई यह नहीं पुष्टा कौनसे धर्म के हो कौनसी भाषा बोलते हो कौनसी जात के हो एकदम मदद कर देते हैं यही सच्चा हिंदुस्तान है यही आपका इतिहास है इदे माना चरित्रा और जो बीजेपी आरेसेस कर रहे हैं वो देश के हित के खिलाफ है मगर आपको यह सवाल पूछना है वो आपको बाटने का काम क्यू करते हैं आपका जो पैसा है वो आप तक नहीं पहुंचता हिंदुस्तान में तीन चार सबसे बड़े उद्योग पतियों को नरेंदर मोधी जी पूरा पैसा पूरा फाइदा पहुंचाते है पबलिक सेक्टर को प्राइवेटाइज करते हैं बेच देते हैं प्रभुत्वा विवस्तानी प्राइवेटी करना जैसे हम में इस तुन रो नोट बंदी जी एस्टी जैसी पॉलिसी लागू करके जो छोटे विया पारी हैं स्मॉल और मीडियम साइज बिजनस वाले हैं उनको खतम कर दिया जी एस्टी नोट बंदी दी इसकोन ची चीन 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 व्यापार लेवरे तुन नरो वाला मुत्तम दुकान मूसे इसकोन का परसित इसकोन चीरो मगर दुनिया के सबसे अमीर लोग भी हिंदुस्तान में हैं यह कोई भी सपना देख सकते हैं पूरा कर सकते हैं जो भी यह करना चाहते हैं इनको मिल जाता है यहां आपके चीफ मिनिस्टर अरुदर नरेंदर मोटी जी देते हैं यह राजने अदिक पार्टिया नहीं है यह बिसनेस हैं इनको गरीबों से कुछ लेना देना नहीं है किसानों से मज़ूरों से कुछ लेना देना नहीं है इदर टी आरेस की चीफ मिनिस्टर ने जमीन का पॉर्टल बना रखा है इदर मना राष्ट्रा टी आरेस मुख्यमंत्री ये दर इदर मना भूमी लग समन्दींची ओगा पॉर्टल व्यवस्तन इस्तापीं चिंडू और चौबिस घंटे इर्रिगेशन प्रोजेक्ट में वो पैसा मनाने का काम करते है ये है आपके चीफ मिनिस्टर का काम कॉंग्रेस पार्टी यहाँ आएगी तो शिक्षा और स्वास्त में सरकार का पैसा जाएगा कॉंग्रेस पार्टी रेप दुनाजिकार हम लो कोच्छनें का वित्याव वाइत्याम लोने पूर्टी स्थाई पाई सलवेट अडम जारगुता दी और जो धर्नी पॉर्टल में ये बहिमानी कर रहे है इसे ठीक किया जाएगा आपने अपनी इस यात्रा को इतनी मदद की इतना प्यार दिया अपनी शक्ती दी इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ नमस्कार जैन